Hello friends, welcome to dogs parenting. मैं हूं सुरभि और आज हम बात करेंगे डॉग ब्रीड Lhasa Apso के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Lhasa Apso एक एशियन डॉग ब्रीड है। इसका ओरिजिन तिब्बत में हुआ था। इसको बार्कलॉइन सेंटिनल डॉग के नाम से भी जाना जाता है। ये एक नॉन स्पॉटिंग डॉग ब्रीड है और इसकी हाइट जो होती है वो 25 से लेकर 28 सेंटीमीटर तक होती है। बात करें इसके वेट की तो इसका वेट फीमेल के अंदर जो होता है वो 5 से 7 kg तक होता है और मेल के अंदर 6 से 8 kg तक होता है। करें Lhasa Apso के Physical Appearance की तो इसका जो हेड होता है वो राउंड नैरो शेप का होता है। इसके जो आइज़ होती हैं वो आलमंड शेप की होती हैं और मीडियम साइज़ की होती हैं और डार्क ब्राउन कलर की होती हैं। इसके जो ईयर आइज़ से ऊपर होते हैं और काफ़ी फेदरी होते हैं और हैवी होते हैं और चीक को टच करते हैं हमेशा। इसकी जो नोज़ होती है वो ब्लैक कलर की होती है। इसकी जो बॉडी होती है वो लॉन्ग होती है और इसकी जो नेक होती है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होती है और बैक हमेशा स्ट्रेट रहती है। और इसकी जो बॉडी होती है देखने में रेक्टेंगुलर शेप की लगती है। इसकी जो टेल होती है वो ऊपर की तरफ रहती है और कई बार एक तरफ रहती है, जैसे उसके जो हेयर्स होते हैं वो एक तरफ रहते हैं क्योंकि काफ़ी फेदरी टेल होती है इनकी। इनका जो coat होता है वो स्ट्रेट होता है, लॉन्ग होता है और हमेशा मतलब इनके जो आइज़ होती हैं उधर भी coat होएगा, ईयर्स में भी coat होएगा और इनके मुस्टैच टाइप भी होता है coat. तो हर जगह coat पूरा कवर होता है और लॉन्ग coat होता है। और इसी के साथ ये भी एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है कि ये हाइपो एलर्जिक डॉग होते हैं, मतलब कि ये शेड नहीं होते हैं, इनकी कटिंग करनी पड़ती है। हल्का फुल्का शेड होते हैं जिसकी वजह से अगर आपको किसी तरीके की एलर्जी है, जो डॉग के हेयर से एलर्जी है, तो उसके लिए आप ये डॉग पाल सकते हैं, मतलब उसमें आपको प्रॉब्लम नहीं होएगी, इसलिए इनको हाइपो एलर्जिक डॉग बोला जाता है। बात करें Lhasa Apso के coat कलर की तो Lhasa Apso ऑलमोस्ट हर coat कलर में पाए जाते हैं, जैसे कि black, brown, white, grey, honey colour, sand colour और बहुत सारे अलग अलग मल्टी कलर के अंदर भी Lhasa Apso पाए जाते हैं। Lhasa Apso की grooming की बात करें तो जैसे मैंने कहा कि वो शेड नहीं होते, पर इसका मतलब ये नहीं है कि उनको grooming की ज़रूरत नहीं है। Lhasa Apso को बहुत ज़्यादा grooming की ज़रूरत होती है क्योंकि उनके हर जगह हेयर्स होते हैं, तो उनको रेगुलर कटिंग की, क्लीनिंग की और स्पेशली आइज़ और टीथ के हाइजीन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है और ईयर्स की भी। तो अगर आप grooming नहीं कर सकते हैं तो फिर ये डॉग आपके लिए ठीक नहीं होगा क्योंकि रेगुलर grooming Lhasa Apso को चाहिए। हफ्ते में कम से कम इसको 4-5 बार grooming तो चाहिए ही चाहिए और कभी प्रोफेशनल हेल्प भी लेनी पड़ सकती है। करें Lhasa Apso के हेल्थ की तो वैसे तो ये जनरली काफ़ी हेल्दी डॉग है, लेकिन इसके अंदर हिप डिप्लेशिया और आई प्रॉब्लम जैसी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। करें Lhasa Apso के बिहेवियर और ट्रेनिंग की तो ये काफ़ी हैप्पी एक्टिव डॉग ब्रीड होते हैं, लेकिन इसी के साथ साथ क्योंकि ये गार्ड डॉग और बहुत ही अच्छे वॉच डॉग भी होते हैं, इसलिए अगर आप इनकी अर्ली सोशलाइजेशन नहीं कराएंगे ट्रेनिंग के अंदर तो फिर ये स्ट्रेंजर्स पे बहुत ज़्यादा भौंक सकते हैं। और वैसे भी इनमें ज़्यादा भौंकने की आदत होती है और ख़ासकर अगर आपको ज़्यादा भौंकने वाला डॉग नहीं पसंद या आपके नेबर्स को ऐसे डॉग से प्रॉब्लम है तो फिर आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप इनकी अर्ली सोशलाइजेशन में ट्रेनिंग ज़रूर कराएं। और कई बार ये थोड़े से ज़िद्दी भी हो जाते हैं ट्रेनिंग के अंदर, तो इस चीज़ का ध्यान रखें। वैसे ही काफ़ी अच्छे डॉग ब्रीड हैं, सबके साथ ही बहुत ही अच्छे से रहते हैं, बच्चों के साथ, सीनियर सिटीज़न के साथ। देखा जाए तो Lhasa Apso एक बहुत ही अच्छे फैमिली डॉग हैं, स्पेशली अगर आप एक स्मॉल ब्रीड ढूंढ रहे हैं जो थोड़ी सी गार्डिंग भी हो, बच्चों के साथ भी अच्छी हो, सीनियर सिटीज़न के साथ भी अच्छी हो और अपार्टमेंट फ्रेंडली भी हो और इंटेलिजेंट भी हो, तो Lhasa Apso आपके लिए परफेक्ट डॉग है, क्योंकि कहीं पे भी रह लेता है। हाँ, गर्म एनवायरनमेंट में अगर आप इसकी प्रॉपर ग्रूमिंग नहीं करेंगे और खाना में ध्यान नहीं देंगे कि खाना जो है फुली न्यूट्रिशनल डाइट इसके लिए है कि नहीं है, या टाइम से पानी वानी नहीं पी रहा है, इस चीज़ का ध्यान नहीं रखेंगे तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। अदरवाइज़ अगर आप इसकी अच्छे से केयर करते हैं तो ये हर फैमिली के लिए बहुत ही अच्छा डॉग है। ये थी हमारी आज की वीडियो Lhasa Apso dog के बारे में। अगर आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया है, वहाँ पे भी जाके हमें फॉलो कर लेना। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.